Hello everyone, my name is Megha Balani and welcome to all of you. आज हम करने वाले हैं जी UP board, और UP board का हम क्या करेंगे, हम खंड काव्य जो चौथा है वो करने वाले हैं, फोर्थ खंड काव्य जिसका नाम है मेवाड़ मुकुट। ठीक है, और इसे किसने लिखा है? पंडित गंगारत्न पाण्डेय जी ने लिखा है, जिसमें वो किनके बारे में बता रहे हैं, मेवाड़ के मुकुट यानी कि महाराणा प्रताप के बारे में हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो जी हमारे कौन होंगे चरित्र चित्रण यानी कि इस खंड काव्य के हीरो कौन है? महाराणा प्रताप, जिनके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। अब बात करते हैं कि ये किन किन जिलों में आएगा, तो वो उसकी लिस्ट यहाँ पर आपको दिख रही है। बुलंदशहर, देवरिया, बरेली, सीतापुर, सुल्तानपुर और बहराइच, इन जिलों में जो है ये आपको खंड काव्य पढ़ना है। तो जो भी इस जिले में से बिलोंग करते हैं वो सभी इस खंड काव्य को पढ़ेंगे। ठीक है, नेक्स्ट, ये खंड काव्य जो है वो कितने भागों में आता है? आपको तीन तरह के क्वेश्चन मिल सकते हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ ये कितने मार्क्स का होगा, एक ही क्वेश्चन आएगा आपके पास और वो अथवा में आ सकता है, है ना। तो एक क्वेश्चन होगा जिसमें आपको तीन टॉपिक जो है वो कवर करने होंगे। तो पहले बात करते हैं मार्क्स की, तो कितने का है ये? थ्री मार्क्स का आपको मिलने वाला है ये क्वेश्चन। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं इसमें कितने टॉपिक्स आएंगे। तो यहाँ बेसिकली तीन तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं आपके, कि पहला बनेगा कि इसका क्या लिखो, प्रस्तुत जो मेवाड़ मुकुट है खंड काव्य है उसका आपको कथानक लिखना है, या कथासार लिखना है, या कथा का सारांश लिखना है, प्रथम सर्ग लिखना है, द्वितीय सर्ग लिखना है, तृतीय सर्ग लिखना है। तो इस तरह के प्रश्न मिलेंगे आपको, जो कि आपको कथा वस्तु के रूप में या फिर कथानक, या आपको कैसे मिल सकता है सारांश, ठीक है, या प्रथम सर्ग, द्वितीय सर्ग, इस तरह से मिल सकता है। किसी भी तरह से आपको क्वेश्चन मिल सकता है। तो प्रथम सर्ग मिलेगा तो प्रथम सर्ग के बारे में लिखना, द्वितीय मिलेगा तो द्वितीय के बारे में लिखना, सारांश मिल जाता है तो पूरा सारांश लिखना, लेकिन सर्ग के अनुसार लिखना। ठीक है, दूसरी चीज, दूसरा चीज है कि क्या पूछा जाता है, एक और क्वेश्चन पूछा जाता है, वो पूछा जाता है चरित्र चित्रण, कि चरित्र चित्रण बताओ, यानी कि इसमें मेन कौन था उसके बारे में बताओ, तो चरित्र चित्रण आ जाएगा। तीसरा पूछा जा सकता है इसकी घटनाएं, ठीक है, तो घटना पूछी जा सकती है। तो घटना में आपको जो जो यहाँ पर पढ़ने को मिलेगा वो घटना जो है आप लिख देंगे कि भाई ऐसा हुआ था, फिर ये हुआ था, फिर ये हुआ था, तो घटनाएं आपको लिखनी है। ठीक है, तो ये इस तरह के तीन क्वेश्चन मिल सकते हैं, तीनों में से कोई भी आपको मिल जाएगा, या फिर आपको ऐसा ही मिल सकता है प्रतिपाद्य विषय भी मिल सकता है जिसको हम आगे पढ़ेंगे। तो अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन है, क्या-क्या आ सकते हैं वो सब देखेंगे। तो महाराणा प्रताप, जिसको अगर आपने अगर पढ़ा है UP board में, अभी हमने पढ़ा था रिसेंटली हल्दी घाटी वाला जो हमने चैप्टर पढ़ा था लास्ट जो काव्य खंड का था, उसमें हमने महाराणा प्रताप के बारे में पढ़ा था, जिसमें हल्दी घाटी का जब युद्ध होता है तो वहाँ उस समय पर उनका जो घोड़ा होता है चेतक, वो उनकी बहुत मदद करता है, बहुत हेल्प करता है हर एक चीज़ में। और महाराणा प्रताप जो थे वो संघर्ष करते थे, कभी भी मुगलों के आगे उन्होंने सर नहीं झुकाया था। तो यहाँ पर उनके बारे में ही हम बात करेंगे कि जब वो, जब ये हल्दी घाटी का जो युद्ध हुआ था, ये अरावली पर्वत श्रृंखला वहीं पर ही हुआ था और उस उस टाइम पर वो वहाँ पर छुपे हुए थे और जब वहाँ छुपे हुए थे, अपना सब कुछ राजपाट जो थे उन्होंने छोड़ दिया था और वहाँ पर थे, उस समय उनके साथ कैसी कैसी स्थिति हुई थी, फिर कैसे वो अपनी सेना का फिर से गठन करते हैं, क्या-क्या चीज़ें करते हैं, उनके साथ कौन-कौन था, ये सारी चीज़ें जो हैं हम इसमें पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले प्रथम सर्ग को देखेंगे और उसके लिए हमारे पास किस किस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं वो सारी चीज़ें देखेंगे। तो पहला आपको क्वेश्चन इस तरीके से आ सकता है जिसमें अथवा अथवा करके मैंने बहुत सारी चीजें डाल दी ताकि आपको पता रहे कि क्वेश्चन इधर से आया उधर से आया, कान इधर से पकड़ो इधर से पकड़ो, कुछ भी आ जाए आपको आंसर में ये लिखना है, तो कंफ्यूज नहीं होना है भाई। देखो, अगर कथा वस्तु का सारांश आता है तो भी सारा जो अभी मैं पढ़ाऊंगी वो सब लिखना है, ठीक है। अगर चिंता सर्ग आता है तो हर एक सर्ग में एक ब्रैकेट में आपको एक स्पेसिफिक उसके बारे में दिया गया है, तो उस अगर सिर्फ और चिंता सर्ग आ गया तो आपको चिंता सर्ग के बारे में लिखना है, फिर आपको पूरा नहीं लिखना है, ठीक है। सारांश आ जाए तो सारांश पूरा लिखना है, जिसको अपने शब्दों में लिखना है। तो आप अगर सारांश लिखो तो ट्राई करना कि आप कैसे लिखो, ऐसे पैराग्राफ में मत लिख देना धन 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 करके, सर्ग सर्ग वाइज लिखो, भले ही एक सर्ग में अपनी ओन लैंग्वेज में लिखो, लेकिन प्रथम सर्ग, द्वितीय सर्ग, तृतीय सर्ग ऐसे करके सारांश के रूप में लिखना, ऐसे पैराग्राफ में मत लिख देना क्योंकि वो अच्छा भी नहीं लगता और पढ़ने में भी बहुत वो लगता है। और प्रथम सर्ग द्वितीय सर्ग इसमें बटा हुआ होगा तो आप इजीली प्रेजेंट कर पाओगे अपनी चीज को कि आपने क्या बता रहे हो एग्जैक्टली, ठीक है। तो इसमें सारांश में भी आपको सर्ग में लिखना है, बस थोड़ा शॉर्ट में लिख देना सारांश में। नेक्स्ट है सर्ग तीसरा, तीसरे में वही जो प्रताप वाला है उसको लिखना है, तो सिर्फ इसमें तीसरे सर्ग के बारे में बताना है। नेक्स्ट प्रथम सर्ग जिसमें अरावली के बारे में बताना है, तो अरावली से रिलेटेड है तो उसको बता देना। तो प्रथम सर्ग बोले तो सिर्फ प्रथम सर्ग का बात करना है। तृतीय सर्ग बोले तो तीसरे सर्ग में सिर्फ तीसरे सर्ग की बात करनी, फिर बाकी सर्गों को नहीं उठाना है। अगर सारांश आता है तो सारे सर्ग का आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट आता है अगर पंचम सर्ग आ जाए तो सिर्फ पांचवे की बात करनी है। लक्ष्मी सर्ग आ जाए तो ऐसे लक्ष्मी सर्ग दे रखा है, तो देखो आपको ध्यान रखना है कि लक्ष्मी सर्ग कहाँ होगा, वो हम अभी पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सा सर्ग है, तो उसके अनुसार लक्ष्मी सर्ग का लिखना होगा। लक्ष्मी कौन थी वैसे? महाराणा प्रताप की वाइफ थी, पत्नी थी लक्ष्मी। नेक्स्ट बात करते हैं, अगर प्रथम और द्वितीय दो सर्ग का बोले तो दो सर्ग का लिख देना, सातवें सर्ग बोले तो सिर्फ सातवां सर्ग लिख देना। अगर प्रमुख घटनाओं का उल्लेख करने को बोले तो जो जो घटनाएं हुई हैं, जो जो स्टोरी आपने देखी वो सारी स्टोरी आप इसमें घटना के रूप में लिख देना। नेक्स्ट है छठे सर्ग, तो यानी छठा सर्ग लिख देना।
आगे बात करें तो बस यहीं तक ही थे क्वेश्चंस। अब इसके उत्तर को बात करते हैं। श्री गंगा रत्न पांडे जो हैं उनके द्वारा रचित क्या है? मेवाड़ मुकुट। ठीक है, ये खंड काव्य है जो कि कितने सर्गों में विभाजित है? सात सर्गों में विभाजित है। इन सात सर्गों की कथा जो है आपको निम्न प्रकार से मिलेगी। तो प्रथम सर्ग यानी कि पहला सर्ग किसका है? अरावली। जो अरावली पर्वत श्रृंखला है वहां पर उस समय पर महाराणा प्रताप जो थे वहां पे छुपे हुए थे। तो महाराणा प्रताप जो कौन थे? राणा सांगा की जो सॉरी राणा उदय सिंह जो है उनके पुत्र थे। और उस टाइम पर वो कहाँ थे? मतलब वो एक राजा के बेटे थे, लेकिन उन्होंने अपना सारा राजपाट जो है वो सब त्याग दिया था और जंगलों में रह रहे थे। और उस टाइम पर उनके साथ क्या-क्या चीजें हुई वो सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। राजस्थान के दक्षिण पूर्वी भाग में अरावली पर्वत श्रृंखला फैली हुई है। ठीक है, दक्षिण पूर्वी भाग में राजस्थान के क्या फैली हुई है? अरावली पर्वत श्रृंखला फैली हुई है। वह मेवाड़ की रक्षा का पूर्ण दायित्व स्वीकार करके बड़े ही गर्व से अपना मस्तक ऊंचा किए हुए खड़ा है। इस अरावली पर्वत की, यहाँ पर बता रहे हैं कि जो पर्वत है जो मेवाड़ की रक्षा के लिए इस तरह से, यानी अरावली श्रृंखलाएं जो हैं वो इस तरह से खड़ी हैं जैसे कि उसकी रक्षा कर रही हैं मेवाड़ की। इस अरावली पर्वत की श्रृंखलाओं में कभी ऋषि मुनि तपस्या करते थे और वहां पर उनके वेद मंत्रों के स्वर गूंजते थे। युद्ध में पराजित होने के बाद राणा प्रताप जो है इसी सुरक्षित स्थान में पहुंचे जिसमें वे अपनी पत्नी लक्ष्मी और पुत्र और पुत्री को लेकर निवास करते हैं। महाराणा प्रताप जो है जब युद्ध से पराजित हो जाते हैं तो वो वहां पर अरावली पर्वत श्रृंखलाएं जो हैं वहां जाकर छुप जाते हैं। और वो कौन सी श्रृंखलाएं थी? जहां पर ऋषि मुनि जो थे तपस्या करते थे, जो उनके वेद मंत्र थे उनका उच्चारण करते थे, तो वहां वो सारी चीजें ऐसा लगता है उस जगह चले जाओ तो ऐसा लगता है कि अभी भी वो मंत्रों का जो उच्चारण है वो आपको सुनाई दे रहा है। तो इस तरह की जगह जो थी वहां जाकर के महाराणा प्रताप जो है वो छुप गए थे, क्योंकि उनके पास ना सेना थी और उनका परिवार भी उनके साथ ही था। तो उन्होंने क्या किया, अपनी पत्नी और पुत्र और पुत्री के साथ वहां पर रह रहे थे एक सुरक्षित स्थान पर। वन में अनेक कष्टों को सहन करते हुए भी उन्होंने अपने स्वाभिमान की रक्षा की और शत्रु पक्ष की कन्या को पुत्री के समान पाला। यह उनकी उदारता और शरणागत वत्सलता का प्रमाण है। सर्ग के अंत में महाराणा प्रताप की पत्नी जो है अपने पुत्र को गोद में लिए भविष्य की चिंता में डूबी हुई बैठी हैं। क्या बता रहे हैं इस सर्ग में? इस सर्ग में जो है आपको अरावली के बारे में बताया। तो अरावली में एग्जैक्टली क्या हो रहा था, जो महाराणा प्रताप थे वो वहां पर बैठे थे। अब जंगल था, कुछ था नहीं, खाने पीने को कुछ नहीं था, तो उस टाइम पर उनको बहुत ज़्यादा तकलीफें थी, बहुत ज़्यादा कष्ट था, क्योंकि खाने के लिए नहीं है, रहने के लिए नहीं है, क्या खाएं क्या नहीं खाएं, प्लस उनके साथ उनका परिवार भी था। तो उस टाइम पर वो इतने सारे कष्ट होने के बाद भी उनका जो स्वाभिमान था, क्योंकि वो ऐसे राज, ऐसे राजा थे जिन्होंने कभी भी मुगलों के आगे सर नहीं झुकाया, कभी भी उनके आगे हार नहीं मानी, हमेशा खड़े रहे, चाहे उनके पास कितने ही कम सीमित साधन हो, कुछ भी हो, लेकिन वो कभी भी उनके सामने झुके नहीं, मुगलों के सामने नहीं झुके। तो वो चीज, उनका जो स्वाभिमान था वो इतना था कि कितने कष्ट आ जाए लेकिन वो नहीं झुकते थे।
और इसके साथ साथ उन्होंने क्या किया था, उनके शत्रु पक्ष की, मतलब शत्रु पक्ष की एक पुत्री थी, मतलब उनकी कन्या थी, उनको भी इन्होंने पुत्री के समान यानी अपनी बेटी की तरह उन्हें पाला था, अपने पास रखा हुआ था। तो इससे उनकी क्या पता चलती है, इससे उनकी उदारता यानी कि उनका दिल कितना बड़ा था और उनके अंदर कितनी वात्सल्यता मतलब कि ममता जैसा भरा हुआ था कि हाँ कि शत्रु की पुत्री है तो क्या हुआ, वो भी मेरे लिए मेरी पुत्री के समान है, और उसको शत्रु की पुत्री ना समझते हुए, वैसा व्यवहार ना करते हुए उनके साथ बहुत प्यार से रहे। तो ये चीज उनके साथ थी। सर्ग के अंत में हमने क्या देखा, सर्ग का जो अंत हो रहा है यानी इस अरावली वाले सर्ग का जो अंत हो रहा है वो कैसे हो रहा है, उनकी पत्नी जो है वो उनके पुत्र को गोद में लेके बैठी हैं और भविष्य की चिंता कर रही है कि भाई आगे क्या होगा, आगे हम क्या करेंगे, क्या हमेशा ऐसे जंगलों में भटकते रहेंगे। तो उसी चिंता में बैठी थी और उस चिंता में बैठे हुए अपने बेटे को गोद में ले रखा था। तो यहाँ पर महाराणा प्रताप की पत्नी का नाम क्या है, लक्ष्मी है। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट द्वितीय सर्ग जिसमें हम लक्ष्मी के बारे में बात करेंगे, जिसमें लक्ष्मी यानी कि महाराणा प्रताप की जो पत्नी है वो इंपॉर्टेंट है और वो क्या कहती हैं उसके बारे में देखिए। अरावली पर्वत श्रृंखला पर महाराणा प्रताप की कुटिया चांदनी रात का प्रथम पहर है। सर्वत्र नीरवता छाई हुई है। पक्षीगण दिन भर की थकान के बाद अपने अपने घोंसले में सोए हुए हैं। इस एकांत तथा निर्जन स्थान पर अपनी कुटिया के समक्ष लक्ष्मी जो है चिंतामग्न मुद्रा में बैठी हुई है। अपने भूख से पीड़ित पुत्र को देखकर व्याकुल हो उठी है। राणा की संतान होते हुए भी भरपेट दूध भी नहीं नसीब है। रानी रानी लक्ष्मी कहती है, ये रानी लक्ष्मीबाई नहीं है, ये महाराणा प्रताप की पत्नी है, उनका नाम भी लक्ष्मी था। रानी लक्ष्मी कहती है, कर्म योग तो आदर्श मात्र है, कर्म भोग ही सच्चा दर्शन है। सज्जन सर्वदा मार्मिक वेदना को प्राप्त करते हैं, परंतु कुमार्गी व्यक्ति जीवन में सफलता प्राप्त करते हैं। ये क्या कहती है, ये लक्ष्मी कहती है। तो यहाँ पर लक्ष्मी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उसमें लक्ष्मी के बारे में बताया, क्या बताया है कि अरावली पर्वत श्रृंखला जो थी उस टाइम पर चांदनी की रात थी, पह, प्रथम पहर चल रहा था, यानी कि रात हो चुकी थी, और सारे जितने भी पक्षी हैं वो सब भी जो हैं अपने अपने घोंसलों में चले गए थे, यानी बिल्कुल सन्नाटा छाया हुआ था, नीरवता थी, मतलब कहीं भी कोई भी आवाज़ नहीं थी, सब कुछ जैसे सूना पड़ा था, इस तरह से था। और उनका जो पुत्र जो उनकी गोद में था वो क्या था, वो भूखा था, क्योंकि उनके पास खाने के लिए कुछ नहीं था, और वो भूख से व्याकुल हो रहा था। तो उसको देख करके उसकी जो मम्मी है यानी कि लक्ष्मी जी हैं वो बहुत व्याकुल हो जाती हैं और वो कहती हैं कि भाई देखो राजा का बेटा है फिर भी इसको दूध तक नसीब नहीं हो रहा, खाने की बात तो छोड़ो, दूध तक इसको नहीं मिल रहा है। तो ये सारी चीजें वो कह रही थी। और उसके साथ साथ उन्होंने कुछ लाइंस कही थी, वो लाइंस क्या कही थी, वो कही थी उन्होंने, कर्म योग तो आदर्श मात्र है, कर्म भोग ही सच्चा दर्शन है। भाई कर्म योग यानी कर्म करना है, कर्म करना है, अपना कर्म करो, अच्छा करो, ये करो तो फल अच्छा मिलेगा, ये सब क्या है, सिर्फ आदर्श है लोगों को समझाने के लिए, भैया ऐसे करोगे तो फल अच्छा मिलेगा। बोलते ना हमको कि अच्छा करोगे तो अच्छा मिलेगा, वो तो पता है भाई आदर्श है, वो माना जाता है कि अच्छा करेंगे तो अच्छा मिलेगा, बट कर्म भोग ही सच्चा दर्शन है, लेकिन जो कर्मों का भोग मिलता है उससे पता चलता है कि हम क्या प्राप्त करें। क्योंकि वो देखो राजा थे और उनको सब चीजें मिलनी चाहिए थी, लेकिन वो सब चीजें ना मिलते उनको वो मिल रहा था जो उनके कर्म में था। कहते हैं ना कि जो आप करते हो वही आपको मिलता है। तो वो तो अभी तो अच्छा कर रहे हैं, लेकिन ये जो मिल रहा था उन्हें, ये तो उनके कर्मों का जो उन्होंने किया था उनको वो मिल रहा था। आगे वो क्या कहती हैं कि जो सज्जन लोग होते हैं, यानी जो सच्चे लोग होते हैं, जो अच्छे लोग होते हैं, उनको हमेशा इस तरह की वेदनाएं मिलती हैं जो उनके मन को पूरी तरीके से तोड़ दे, ऐसी वेदनाएं उनको मिलती हैं। परंतु जो कुमार्गी यानी जो गलत मार्ग पर चलते हैं व्यक्ति, वो हमेशा क्या करते हैं, जीवन में सफलता प्राप्त करते हैं। तो ये लक्ष्मी जी जो हैं अपने विचार बताती है कि भाई हम इतने अच्छे हैं, हम इतने तरीके से रहते हैं, सज्जन हैं, फिर भी हमको क्या मिल रहा है, इतने सारे कष्ट मिल रहे हैं। और जो, जो कुमार्गी यानी कि गलत व्यक्ति हैं, गलत मार्ग पे चलते हैं, गलत रास्ता करते हैं, अत्याचारी हैं, उन लोगों को जीवन में क्या मिल जाती है, सफलता मिल जाती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। महाराणा प्रताप शत्रु के सामने अपना मस्तक नहीं झुका सकते, इसी स्वाभिमान की रक्षा के लिए सभी प्रकार के दुखों को सहन कर रहे हैं। लक्ष्मी लक्ष्मी सम्मान रक्षा हेतु स्वयं को तो कष्टों में डाल सकती है, किंतु अपने पुत्र और पुत्री का दुख जो है उससे देखा नहीं जाता। उसके मुख से अचानक इन शब्दों को सुनकर महाराणा प्रताप रानी के रोने का कारण पूछते हैं और रानी लक्ष्मी जो है वो क्या कहती है, कुछ नहीं, कुछ भी तो नहीं, इस तरह से कह के वो क्या करती है, अपने आंसू को पहुंचते हुए कुटिया के अंदर चली जाती है। महाराणा प्रताप के अश्रु भी सहसा निकल आते हैं। क्या होता है, अब जब वो लाइन बोलती है कि भाई अच्छे लोगों के साथ तो बुरा हो जाता है, बुरे लोग तो जो है अपने जीवन में आगे बढ़ जाते हैं, तो उसके बाद जो महाराणा प्रताप के बारे में कहा कि महाराणा प्रताप ऐसे थे कि वो शत्रुओं के आगे कभी भी मस्तक नहीं झुकाते थे, अपना सर नहीं झुकाते थे, चाहे कुछ भी हो जाए। और इसी स्वाभिमान की रक्षा के लिए उन्होंने बहुत सारे दुख सहे। लेकिन लक्ष्मी का कहना था कि मैं सारे दुख सहने के लिए तैयार हूँ, मैं हर एक चीज करने के लिए तैयार हूँ। तभी वो अपने पति के साथ जो है जंगल में रह रही थी, पर उसको ये था कि मेरे बच्चे वो जो हैं वो क्यों इस चीज को सहें, और वो अपने बच्चों के लिए उसको दुख हो रहा था कि मेरे बच्चे जो हैं वो नहीं सहने चाहिए, मैं तो सहने के लिए तैयार हूँ, मैं तो खुशी-खुशी सह लूंगी, लेकिन मेरे बच्चों को भी ये दुख सहना पड़ रहा है, तो उस चीज के लिए वो दुखी हो रही थी। तो जब उसने ऐसे क्या कहा, उसने जब इस तरह से कहा तो अचानक से महाराणा प्रताप ने उसको देखा और वो देखा कि वो रो रही है, तो उससे रोने का कारण पूछा कि तुम रो क्यों रही हो। तो रानी जी ने कहा, तो अपने आंसू को पोंछते हुए बोला नहीं कुछ नहीं, कुछ भी तो नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। और ऐसे करते हुए वो कुटिया के अंदर चली गई, जो उन्होंने उनकी कुटिया बनी हुई थी उसके अंदर चली गई। फिर महाराणा प्रताप को ये तो पता ही था कि भाई बच्चे जो हैं उनको भूख लग रही है और दुखी हैं, लेकिन अब मेरी पत्नी जो है मेरे सामने कुछ कह नहीं रही है। तो इस चीज को देख करके महाराणा प्रताप की आंखों से भी क्या आने लगे, आंसू आने लगे। ठीक है, ये था द्वितीय सर्ग जो कि हमने पढ़ा, वो था लक्ष्मी, है ना, लक्ष्मी सर्ग पढ़ा था, लक्ष्मी में लक्ष्मी पढ़ा था। अब हम पढ़ने वाले हैं तृतीय सर्ग, जिसमें हम किसके बारे में पढ़ेंगे, प्रताप के बारे में पढ़ेंगे, यानी महाराणा प्रताप के बारे में पढ़ेंगे। क्या पढ़ने वाले हैं हम इसमें, देखो इसमें स्टोरीज हैं कि अरावली, तो अरावली, अब जैसे आपको अगर क्वेश्चन आ जाता है कि घटनाओं के बारे में लिखो, तो आप क्या करना, घटना तो घटना में लिख देना कि भाई घटना किसकी, अरावली पर्वत श्रृंखला प्रथम सर्ग डाल करके, और आप उसमें घटना में लिख दो कि जो भी आपने प्रथम सर्ग में जो भी पढ़ा उसको तीन से चार लाइनों में या चार पांच लाइनों में, जैसा भी देखो भाई अगर सारांश बोला जाता है तो सारांश के रूप में लिखना, और अगर बहुत डिटेल में बोला जाता है तो डिटेल में लिख देना, ठीक है। इस तरह से आपको घटनाओं में ऐसे लिखना है। अब तृतीय सर्ग जिसमें प्रताप के बारे में बता रहे हैं, क्या बता रहे हैं देखो, महाराणा प्रताप कुछ समय तक अपनी कुटिया के समक्ष खड़े हुए कुछ विचार करते रहे, फिर वृक्षों की घनी छाया में आंखें बंद किए हुए रानी लक्ष्मी के कष्टों के विषय में सोचते हैं। वे कहते हैं कि कर्तव्य का पालन करने से ही यश की प्राप्ति होती है। मेवाड़ को मुक्त करना ही उनका प्रमुख कर्तव्य है। इसके लिए वे अपने प्राणों की आहुति तक देने के लिए तैयार हैं। वे सोचते हैं कि मैं ही अपने कर्तव्य पथ से विचलित क्यों हूँ। मानसिंह जैसा वीर उसके इशारे पर नाच रहा है। अकबर की साम दाम दंड भेद की नीति से मैं ही शेष बचा हूं, पर आज मैं किस दशा को पहुंच गया हूं। ये चीज बोलते हुए वो क्या बोलते हैं, रे अकबर। अब आगे पढ़ेंगे, पहले हम इस चीज को समझ लेते हैं। अब जब क्या हुआ था, महाराणा प्रताप जब उस, देखते हैं कि उनकी पत्नी जो है वो रो रही है, तो वो अब खड़े थे और सोच रहे थे अपनी आंखें बंद करके कि मैं जो हूँ मैं अपने कर्तव्य से नहीं हट सकता हूँ, और मैं जो हूँ अपने जो मेरा कर्तव्य है मैं उसको लेके चलूँगा और स्वाभिमान के साथ चलूँगा। बट जो घर के कष्ट थे जो उनको अपने परिवार के लिए दिख रहे थे, और वो जो लक्ष्मी का जो दुख था वो भी उसको महसूस कर रहे थे, क्योंकि एज अ मदर जो है, एज, अ, मतलब माँ के रूप में वो उनको देख रहे थे कि भाई उनको अपने बच्चों की जो तकलीफ है वो दिख रही थी, लेकिन उनको ये था कि मेवाड़ के लिए मैं ही खड़ा हूँ और मेरे अलावा बाकी सब जो हैं वो अकबर के आगे झुक चुके हैं, एक मैं ही ऐसा हूँ जो अभी तक उसके आगे नहीं झुका हूँ। तो मान सिंह, मान सिंह के बारे में कह रहे हैं यहाँ पे कि मान सिंह जो था वो भी जाकर के अकबर से मिल गया था। तो इसके लिए वो कह रहे हैं कि जो मान सिंह है वो भी क्या है, अकबर के इशारों पे नाच रहा है। अकबर जो है कैसे भी करके साम दाम दंड भेद सारी नीति, यानी किसी भी तरह से वो क्या करना चाहता था, महाराणा प्रताप को भी उसके भी उसको भी अपने अंडर करना चाहता था, लेकिन वो नहीं कर पाया। तो ये महाराणा प्रताप खुद कह रहे हैं कि भाई मैं ही हूँ एक जो उससे बचा हुआ हूँ, बाकी सब तो क्या कर चुके हैं, बाकी सब के सब उसके, उसके लिए उसके लिए काम करने लगे, क्योंकि उसने सभी को क्या कर लिया, अपने वश में कर लिया है। वश मीन्स की सबको अपने हक में ले लिया है।
तो इस तरह से सारी चीजें हो रही थी और वो चाहते थे कि मैं जो हूँ अपने कर्तव्य से नहीं हटना चाहता हूँ, क्योंकि कर्तव्य का कर्तव्य जो है मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है और इसके लिए मेरे अगर जीवन का जो, मेरे जीवन जो है, मेरे प्राण जो है, अगर वो भी न्योछावर हो जाए तो मुझे उसकी कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। तो हल्दी घाटी का जो युद्ध हुआ था वो भी इसी चक्कर में हुआ था, मान सिंह और महाराणा प्रताप है उनके चक्कर में हुआ था, क्योंकि अकबर ने जो है इन दोनों के बीच में मतभेद पैदा कर दिए थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, रे अकबर। अब आगे क्या बोलते हैं देखो, रे अकबर, आज राणा को तूने सारे राजपूतों से अलग करके भटका दिया है, मेरा बंधु शक्ति सिंह भी विद्रोही अकबर से जाकर मिल गया है, किंतु जब उसकी आत्मा उसे धिक्कारेगी तो अवश्य ही वह लौटकर वापस आएगा। अब यहाँ पे क्या हुआ था, यहाँ पे उन्होंने बोला किसके लिए कि रे अकबर के लिए वो बोल रहे थे, ऐसे करते करते बोलते थे, रे अकबर तूने क्या कर दिया, मेरे जो मतलब मेरे जो खुद साथी थे। अब इसमें यहाँ पे एक आपको नाम मिलेगा कौन, शक्ति सिंह। ये शक्ति सिंह कौन थे, ये शक्ति सिंह जो हैं महाराणा प्रताप के ही भाई थे, यानी इनके पिता जो थे उदय सिंह, उनकी दूस-, उनकी दूसरी पत्नी जो थी उनसे इनको पुत्र हुआ था, तो वो शक्ति सिंह वो भी इनके भाई थे। तो अब वो भी क्या हो गए हैं, वो भी विद्रोही अकबर से जाकर के मिल गए थे। तो वो कह रहे थे कि तुमने क्या करा है, सारे राजपूतों को मुझसे अलग कर दिया, यानी अब वो महाराणा प्रताप खुद अकेले ही रह गए हैं और वो अकबर को कह रहे हैं कि तुमने जो मेरा बंधु है यानी शक्ति सिंह उसको भी मुझसे अलग कर दिया है, लेकिन जब कभी क्या होगा उसकी आत्मा उसको धिक्कारेगी, यानी, अ, जब शक्ति सिंह को, अ, एहसास होगा तब वो वापस क्या होगा, लौट कर जरूर आएगा, ऐसा महाराणा प्रताप का मानना था। महाराणा प्रताप चेतक की स्वामी भक्ति तथा शत्रु पक्ष की कन्या दौलत के विषय में भी विचार करते हैं। वे सिसोदिया वंश की आन रखने का संकल्प लेते हैं, किंतु साधनहीन हुए वह विचार करते हैं कि वह शत्रु पक्ष का सामना कैसे करें। महाराणा प्रताप का एक कौन था भाई, चेतक, है ना, जिसकी स्वामी भक्ति बहुत ही, जिसके बारे में हमने पढ़ भी चुका है। तो उनकी चेतक की जो स्वामी भक्ति थी वो, और उनके शत्रु पक्ष की कन्या थी जिसका नाम क्या था, दौलत, ठीक है। उन दोनों के ऊपर वो विचार करते हैं और क्या कहते हैं कि वे सिसोदिया वंश की आन रखने का संकल्प लेते हैं कि मैं सिसोदिया वंश जो है उसकी आन बान शान का मैं हमेशा ध्यान रखूंगा। लेकिन उनके पास क्या थे, साधन नहीं थे, लड़ने के लिए कुछ चीज़ें नहीं थी, सेना नहीं थी, अस्त्र शस्त्र नहीं थे, कुछ भी नहीं था उनके पास लड़ने के लिए, तो वो लड़ेंगे कैसे। तो ये सारी चीज़ों की कमी थी और उस चीज़ पर वो विचार करते हैं कि मेरे पास तो कुछ है नहीं, मैं शत्रुओं का सामना कैसे करूंगा, कैसे उनके साथ युद्ध करूंगा, ये सारी चीज़ें वो सोच रहे थे। अब बात, बात करते हैं कौन सा चतुर्थ सर्ग जो कि है दौलत। प्रथम क्या था, अरावली, द्वितीय क्या था, लक्ष्मी, तीसरा था प्रताप, चौथा करेंगे हम दौलत। कौन थी दौलत? दौलत उनके शत्रु पक्ष की कन्या थी जिनको वो अपनी पुत्री की तरह संभाल रहे थे। दौलत चिंता, चिंतामग्न मुद्रा में लताओं से आच्छादित घनी छाया में बैठी हुई अपने विगत जीवन के विषय में विचार कर रही थी और कहती है, उस भोग विलास भरे जीवन में कटुता ही थी, प्रीति नहीं। उसे विगत जीवन अच्छा नहीं लगता।
दौलत जो थी वो बहुत चिंता में डूबी हुई थी और चिंताओं में डूबी हुई वो क्या कर रही थी, घनी छाया जो थी, मतलब पेड़ जो थे उनकी लताओं के नीचे जो थी वो बैठ के सोच रही थी। और क्या सोच रही थी, वो सोच रही थी कि है ना जो भोग विलास वाला, यानी वो भी क्या थी, वो एक राजा वाजा टाइप के ऐसे महल में रहती थी। तो कहती है कि वो भोग विलास वाला जो जीवन है वो कैसा है, कटुता वाला है, मतलब कड़वा है, अच्छा नहीं है, प्रीति नहीं है, उसमें प्यार नहीं है। जो हम जीवन यहाँ जी रहे हैं वो एक्चुअल में जीवन है, यानी जंगलों में रहते हुए हम जीवन व्यतीत कर रहे हैं, यहाँ के कष्टों को हम देख रहे हैं, तो वो जीवन है। जो जीवन मैंने भोग विलास ऐशो आराम में जो जिया था उसमें तो कुछ भी नहीं अच्छा है, यानी कुछ भी प्यारा नहीं लगता, सब कुछ कड़वा कड़वा लगता है, अच्छा नहीं लगता है। उससे विगत जीवन अच्छा नहीं लगता था। महाराणा प्रताप की सज्जनता के विषय में विचार करती हुई वे कहती है, वो महाराणा प्रताप की सज्जनता जो है, उनका जो नेचर है, उसके बारे में विचार करती हुई क्या कहती है, वो कहती है अकबर ये क्यों नहीं समझते कि ईश्वर ने सबको समान बनाया है। ये वो कहती हैं, खुद से कहती है कि अकबर को ये क्यों नहीं समझ में आता है कि ईश्वर ने सबको बराबर बराबर बनाया है, सबको समान अधिकार दिए हैं। वह शक्ति सिंह और प्रताप की तुलना करती हुई कहती है ये सूर्य है, वह दीपक है। वो फिर तुलना करते हुए क्या कह रही हैं कि शक्ति सिंह को तो वो कह रही हैं कि शक्ति सिंह और प्रताप दोनों जो है उनमें दोनों में कंपेयर करती हूँ कि भाई ये तो सूर्य है और वह दीपक है। दौलत महाराणा प्रताप के लिए कुछ करना चाहती है। वो क्या कहती है कि भाई जो ये तो सूर्य है, महाराणा प्रताप जो है वो तो सूर्य की तरह चमकते हैं, जबकि शक्ति सिंह क्या है, दीपक हैं जो सिर्फ उजाला करते हैं कुछ स्पेस के लिए ना, लेकिन उन्होंने महाराणा प्रताप को एक सूर्य की भांति बताया है। फिर वो महाराणा प्रताप के लिए विचार कर रही थी और कह रही थी कि मुझे महाराणा प्रताप के लिए कुछ करना है, मुझे भी उनके लिए करना है, मैं चाहती हूँ कि वो जो है अपने जीवन में आगे बढ़ें, इसी तरह से जंगल वंगल में नहीं रहे। तो विचारों में निमग्न दौलत को उसी समय किसी के पैरों की ध्वनि सुनाई दी। जब वो ऐसे सोच रही थी तो अचानक से उनको पैरों की आवाज सुनाई दी और यहीं पर इस सर्ग का अंत हो गया और यहीं पर ये चीज एंड हो गई, यहीं पर ये सर्ग समाप्त हो गया। जब वो इस तरह से सोच रही थी कि मुझे भी महाराणा प्रताप के लिए कुछ करना है, उनके लिए उन, कुछ तो कुछ मुझे करना ही पड़ेगा, तो ये ऐसे सोच रही तो एकदम से उनको आवाज आती है पीछे से और यहीं पर ही अंत हो जाता है। नेक्स्ट अब आता है चिंता, कि अब उनको चिंता होती है कि आगे करें क्या, है ना। तो एकांत स्थान पर बैठी हुई दौलत राणा प्रताप के पदचाप सुनकर उठ खड़ी होती है। एकदम से उनके पैरों की आवाज जो है उनको सुनकर के वो खड़ी हो जाती है। राणा प्रताप उसके एकांत में बैठने और उदासी का कारण पूछते हैं। वो पूछते भी क्या हुआ, तुम क्यों ऐसे उदास हो और ऐसे अकेले में बैठी हो। वह कहती है मैं तो बहुत सुखी हूँ, बस एक ही हर एक ही हर है कि मेरे कारण कहीं आपकी स्वाधीनता का प्रण न टूट जाए। उसने कहा कि मैं तो बहुत खुश हूँ, मुझे तो सब कुछ सही लग रहा है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि मेरी वजह से कहीं आपका जो स्वाधीन यानी कि मतलब किसी के गुलामी में नहीं रहना है, ये वाला जो प्रण है वो कहीं आपका मेरी वजह से ना टूट जाए।
मैं आपकी कुछ सेवा तो नहीं कर सकी, उल्टे आपके दुख ही मैंने बढ़ा दिए हैं। उसने बोला कि भाई मैं तो आपकी कभी मैंने आपको कोई सेवा नहीं की, ना ही मेरी तरफ से आपको कोई सहायता मिली, उल्टा ही मैंने आपको क्या करे, मैंने आपके हमेशा दुख ही बढ़ाए हैं। इस तरह से वो महाराणा प्रताप को अपनी बातों को कहती है। तो तब राणा क्या कहते हैं, पगली भला कौन सा दुख यहाँ मेरे लिए ले आई है, तेरे आने से मुझे एक बेटी मिल गई है। दौलत उत्तर देती है, रानी लक्ष्मी तो भीतर ही भीतर पीड़ा का विष पी रही है। तो राणा कहते हैं कि नहीं ऐसा नहीं है, तूने तो उल्टा आके मुझे एक बेटी का सुख दिया है। तो उसी समय पर वो क्या कहती है, दौलत जो है वो कहती है बट रानी यानी कि लक्ष्मी जो है वो भीतर ही भीतर क्या कर रही हैं, जैसे विष यानी कि जहर पी रही हैं, जहर का घूंट पी रही हैं, क्योंकि उनकी तो कोई गलती नहीं थी, वो सारी चीजें सह रही थी, लेकिन उनको अपने लिए भी नहीं था, उनको अपने बच्चों के लिए था कि मेरे बच्चे ये सारे दुख सह रहे हैं। तो अंदर ही अंदर जो विष पी रही थी उसके लिए वो उस पीड़ा को कह रही थी। मैं उनसे कुछ पूछने में सहमती हूँ, मतलब मैं जब भी कुछ पूछना चाहती हूँ तो मैं डर जाती हूँ कि मैं उनसे कैसे पूछूं। आज आप मेरे साथ चलें, मैं उनका दुख दूर करने का प्रयास करूंगी। तो वो कहती है कि मैं हमेशा जाती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं उनसे कैसे पूछूं, क्योंकि मैं डर जाती हूँ उनसे पूछने के लिए, क्योंकि उनके अंदर ऐसा लगता है जैसे कि बहुत जहर भरा पड़ा है, मतलब वो अंदर से बहुत दुखी हैं। और आज मैं चाहती हूँ कि आप मेरे साथ चलो और हम चल के उनकी थोड़ी सी सहायता करें। दौलत तथा राणा प्रताप लक्ष्मी के पास जाते हैं। दौलत अपनी माता से उदासी का कारण पूछती है, वो उनको भी अपनी मम्मी मानती थी, उनसे पूछती कि आप उदास क्यों हैं। लक्ष्मी पूरे परिवार को अभागा बताती है, कहती है हम पूरा का पूरा परिवार जो है वो क्या है, अभागा है, यानी कि जैसे मनुष्य बोलते हैं जिसको, वैसा है। राणा प्रताप बताते हैं आज उन्होंने मेवाड़ को मुक्त करने का दृढ़ निश्चय किया है। राणा प्रताप क्या बोलते हैं कि मैंने ये प्रण किया है कि मैं जो हूँ मेवाड़ को मुक्त कर दूंगा। इसके लिए वे सिंधु देश से साधन प्राप्त करने की बात करते हैं। सिंधु देश से जो है वो आ, मतलब साधन यानी कि भाई जैसे सेना हो गया, हथियार हो गए, शस्त्र हो गए, ये सब चीजों की वो बात करते हैं। और अकबर से युद्ध करने की बात बताते हैं। वो कहते हैं कि मैं क्या करूंगा, अकबर से युद्ध करूंगा। क्षत्राणी होने के कारण लक्ष्मी जो है स्वाधीनता के लिए अपना सर्वस्व न्योछावर करने के लिए तैयार हो जाती है। वो भी लक्ष्मी भी क्या थी, क्षत्राणी थी, लेकिन बस कहीं थोड़ी सी चिंता थी तो उसको अपने बच्चों की थी। तो वो भी कहती कि हाँ मैं भी जो हूँ अपने प्राणों का न्योछावर करने के लिए तैयार हूँ, और वो भी कहती है हाँ ठीक है। अगले दिन प्रताप जो है प्रस्थान करने का निश्चय सुनाते हैं। किसके लिए, कि मैं सिंधु देश जाऊंगा और वहां से सहायता लूंगा, और इसके लिए वो प्रस्थान करते हैं और वहां से जाते हैं कि मैं जाके हेल्प मांगता हूँ। नेक्स्ट षष्ठ सर्ग यानी कि पृथ्वीराज। तो ये पृथ्वीराज चौहान नहीं है, एक कवि हैं, उनके बारे में बात हो रही है। तो राणा प्रताप जो थे सुबह सुबह उन्होंने सोचा था कि भाई मैं निकल जाऊंगा सिंधु देश के लिए, तो तभी एक अनुचर आता है और उनको आके पत्र देता है। ये पत्र पृथ्वीराज द्वारा भेजा गया था। पृथ्वीराज जो थे वो अकबर के मित्र थे और कवि हैं, एक कवि थे वो, है ना, और अकबर के मित्र थे। किंतु राणा प्रताप से भेंट करते हैं और अकबर से युद्ध करने के लिए प्रेरित करते हैं और क्या कहते हैं कि तुम जो हो, राणा प्रताप से मिलते हैं और बोलते हैं कि तुम जो हो अकबर, अकबर से आ, क्या करो, युद्ध करो। राणा प्रताप उन्हें अपनी साधनहीनता के विषय में बताते हैं। वो बोलते हैं मेरे पास तो कुछ साधन नहीं है, मैं कैसे युद्ध करूंगा।
तो पृथ्वीराज उनको भामाशाह का परिचय देते हैं। उनको एक भामाशाह है राजा, उनके बारे में उस बताते हैं कि तुम उनके पास जाओ और कहते हैं भामाशाह आपकी प्रत्येक प्रकार की सहायता करने को तैयार है। पृथ्वीराज उन्हें बुलाने के लिए राणा प्रताप की आज्ञा भी ले लेते हैं और उनको कहते हैं कि अगर आप कहो तो मैं उन्हें बुला लूं, और वो इस तरह से उनसे आज्ञा ले लेते हैं कि वो जो है आपकी हेल्प कर सकते हैं, वो आपको सारे साधन या जो भी आपको चाहिए उन सब में आपकी हेल्प कर देगा। चलो भाई ठीक है, आगे देखते हैं सप्तम सर्ग। अब सप्तम सर्ग से पहले षष्ठ सर्ग क्या था, हमने किसके बारे में पढ़ा था? पृथ्वीराज के बारे में पढ़ा था, जो कि एक कवि थे, अकबर के भी मित्र थे। लेकिन अब वो महाराणा प्रताप को बोलते हैं कि आप युद्ध करो, तो युद्ध करने के लिए वो रीजन बता देते भाई मेरे पास तो है ही नहीं कुछ। तो वो उसको कहते हैं कि मैं जो हूँ भामाशाह के लिए, भामाशाह जो है उससे मैं आपकी बात करवा दूंगा, वो यहाँ पे आएंगे और आपके साथ सारे प्रबंध हो जाएंगे। तो अब आता है सप्तम सर्ग जो कि भामाशाह। राणा प्रताप भविष्य के जीवन के विषय में चिंतन करते हैं, तभी हिरणों का समूह उनके सामने से होकर गुजरता है। एक हिरणों का समूह मतलब उनके सामने से निकल कर जाता है। इसके बाद मातृभूमि की जय जयकार करते हुए भामाशाह वहां उपस्थित होते हैं। अब वो भामाशाह आ जाते हैं, जो पृथ्वीराज है वो भामाशाह को उनसे बोलता है कि महाराणा प्रताप को कहता है कि मैं उनको बुला लूं, तो आ जाते हैं। तो हिरणों का समूह आता है और ऐसे मातृभूमि की मातृभूमि की जय, इस तरह की जय जयकार करते हुए आवाज आती है और भामाशाह वहां पर उपस्थित होते हैं। भामाशाह अपने पूर्वजों की संचित संपत्ति राणा प्रताप को सौंपने की इच्छा करते हैं। भामाशाह जो है वो कहते हैं मेरे पूर्वजों ने जो भी संपत्ति छोड़ी है वो सभी की सभी मैं आपको देना चाहता हूं, किंतु राणा प्रताप उसे पराया धन मानकर अस्वीकार कर देते हैं। लेकिन राणा प्रताप कहते हैं कि ये तो दूसरों का धन है, मुझे नहीं चाहिए, और वो मना कर देते हैं। भामाशाह उन्हें ये समझाते हैं कि यह उनका अपना धन है। उन्होंने कहा ये पराया नहीं है, ये आपका ही धन है, आप ही का इस पे हक है। राणा प्रताप उन्हें अपने गले से लगा लेते हैं, वो उनको गले से लगाते हैं और फिर फिर तो राणा प्रताप में नया उत्साह उत्पन्न हो जाता है, क्योंकि जो साधनों की कमी थी वो साधनों की कमी अब पूरी हो गई थी, तो अब उनके अंदर और जोश आ जाता है कि अब मैं कर सकता हूँ। विदेश के हित में मर मिटने के लिए तैयार हो जाते हैं। यहीं पर खंड काव्य की कथा जो है वो समाप्त होती है। यहीं पर हमारा सातवां सर्ग जो है वो कंप्लीट होता है और इसी के साथ हमारा ये जो खंड काव्य है जिसमें हम खंड काव्य की जो कथा वस्तु है उसको समाप्त करते हैं। तो यहाँ पर ये पूरा कंप्लीट हो गया। अब अगर आपको एक क्विक सोचना है कि क्या-क्या पढ़ा हमने, तो सबसे पहले हमने किसके बारे में पढ़ा था? अरावली के बारे में पढ़ा था, ठीक है। उसके बाद द्वितीय सर्ग में पढ़ा, तृतीय सर्ग देखा, उसके बाद द्वितीय सर्ग में हमने लक्ष्मी के बारे में देखा, फिर चिंता और ये सारी चीजें हमने देखी थी। तो एग्जैक्टली अगर हम पूरा कंक्लूजन निकालें तो हमने किसके बारे में पढ़ा था? हमने जो महाराणा प्रताप थे जिनके पास साधन नहीं थे कि अब वो जाके मुगल साम्राज्य से लड़ाई करे, तो उसके लिए उनको जो साधन मिले वो भामाशाह से मिले और उसके लिए कौन-कौन आए थे वो सारे कैरेक्टर हमने देखे। और ये क्या था? मेवाड़ मुकुट, क्योंकि उन्होंने मेवाड़ को बचाने के लिए बहुत सारी चीज़ें की जिसमें उनका स्वाभिमान जो था बहुत सबसे आगे था, जिसके लिए वो कभी भी शत्रुओं के आगे नहीं झुके और अपने इसको कर्तव्य मानते थे कि मुझे मेवाड़ की रक्षा करनी है और इसको अपना कर्तव्य मानकर कभी भी नहीं झुकते थे। और उनकी जो पत्नी थी वो भी क्या थी, वो भी एक क्षत्राणी थी और इसमें वो भी उनका साथ देती है। तो यहाँ पर ये सर्ग जो है कंप्लीट है। इसमें अभी आपको और बहुत सारे क्वेश्चन मिलने वाले हैं जिसमें पूछा जाएगा चरित्र चित्रण, ठीक है। उसके बाद पूछा जा सकता है, हो सकता है लक्ष्मी का भी चरित्र चित्रण मिले आपको। इसके साथ साथ प्रतिपाद्य विषय यानी कि इसमें क्या मेन मोटो है, क्या समझाना चाहते हैं वो चीज, तो वो सारी चीजें हम नेक्स्ट जो खंड काव्य है इसके नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। तब तक के लिए thank you so much, bye bye and take care.